लिखिए भाई अपना नया टॉपिक नए पन्ने पर, शिक्षक शिक्षा संस्थाएं। शिक्षक शिक्षा संस्थाएं, जिन्हें हम लिखते हैं टीचर एजुकेशन इंस्टीट्यूट्स। इसलिए मैंने सुबह आपसे पूछा भी था, टी का अर्थ क्या होता है? टीचर एजुकेशन। पहले देखिए हम हमारे राष्ट्रीय स्तर और राज्य स्तर की सारी इंस्टीट्यूटों को लिखेंगे एक बार, उनमें से ये पहचान करेंगे टीचर एजुकेशन की कौन सी है और अदर एक्टिविटी की कौन सी। हमें यही नहीं पता कि टीचर एजुकेशन की कौन कौन सी होती है और अदर एक्टिविटी की कौन कौन सी होती है। पहले एक सारणी के रूप में जानेंगे, फिर उन टॉपिकों को पढ़ेंगे हम, शिक्षक शिक्षा क्या है और कौन कौन से काम इसमें होते हैं वो बाद में देखते हैं। तो सबसे पहले देखिए, जब संस्थाओं की बात आती है तो सारी संस्थाओं को मैं यहाँ लिख रहा हूँ, विशेषकर देखिए दो भागों में बांटकर, राष्ट्रीय और राज्य की, ताकि हमें पता रहे। यहाँ तो मैं लिख रहा हूँ राष्ट्रीय संस्थाएं जो हमारे शिक्षा से रिलेटेड हैं, और दूसरा लिख रहा हूं हमारे प्रदेश में जो चल रही है राज्य की। अब आप देखिए राष्ट्रीय जो संस्थाएं हैं इनको क्रम से देखते हैं हम एक एक करके। सबसे ऊपर आता है अपने इसमें राष्ट्रीय में M O E, ministry of education. स्थापना कब हुई? 2020। क्या है? एक मंत्रालय। कहां पर है? दिल्ली में। यह है सबसे बड़ा देखो। फिर उसके बाद एक और आती है N I E P A, national institute of educational planning and administration. इसी से पता चल रहा है ये शिक्षा के क्षेत्र में क्या करती है, प्लान का काम करती है और प्रशासन का काम करती है। एडमिनिस्ट्रेशन का मतलब क्या होता है? प्रशासन, यानी ये नियोजन और प्रशासन के क्षेत्र में काम करने वाली नेशनल इंस्टीट्यूट है। इनका मतलब क्या है? नेशनल लेवल की। और इसकी स्थापना देखिए एक छोटे से यूआरसी सेंटर के रूप में हुई थी यूनेस्को द्वारा अपने दिल्ली में, लेकिन आज ये बहुत बड़ी इंस्टीट्यूट बन गई। कब बनी ये? 1979 में नीपा बना दिया गया था इसको। शॉर्ट में क्या कहते हैं? नीपा। सबसे बड़ी इंस्टीट्यूट है एजुकेशनल प्लानिंग करने वाली ये हमारे देश की, इसीलिए हम इस हमारे देश का क्या कहते हैं? थिंक टैंक भी कहते हैं इसको। हमारी एजुकेशन पॉलिसी भी यही बनाती है। काम कौन करवाता है? मंत्रालय। लेकिन करवाएगा किससे? एजेंसियों से करवाता है। जैसे इस एजेंसी से तो क्या करवाता है? पॉलिसी बनवाना। कहां पर है ये? दिल्ली में है। देखो काम क्या करती है हमारी पॉलिसी, यानी शैक्षिक नीति का निर्माण। देखो सबसे बड़ा काम तो यही था, हमारी पॉलिसी 2020 इसी ने बनाई है। फिर चलते हैं आगे, देखिए N C E R T, ये भी नेशनल लेवल की एन लिखा हुआ है। दो काम करती, आर और टी। आर मानी रिसर्च, टी मानी ट्रेनिंग, प्रशिक्षण देना और दूसरा अनुसंधान करवाना। 1961 में स्थापना हुई इसकी भी दिल्ली में, और ये दो काम करती है हमारे शिक्षा के क्षेत्र में, प्रशिक्षण और ट्रेनिंग देने का काम। लेकिन ये खुद काम नहीं करती, काम करवाती है। इसके अंडर और इंस्टीट्यूट भी हैं। इसके अंडर ऐसी कौन-कौन सी हैं? इसके अंडर यदि हम देखते हैं तो देखिए, एक तो आती है N I E, national institute of education, एक आती है नेशनल के बाद होता है regional, R I E, regional institute of education, फिर आती है स्टेट एस आई ई, वो स्टेट में आएंगी, जब मैं स्टेट पढ़ाऊंगा तब बात करेंगे। एक देखिए इसके अंदर जो चलाई गई है, आजकल टेक्नोलॉजी का जमाना आ गया तो टेक्नोलॉजी की इंस्टीट्यूट और बना दी है और उसका नाम है C I E T, central institute of educational technology. ये ऑडियो वीडियो जितने भी होते हैं ना, ये बनाती है। टीवी पे जितने भी प्रोग्राम आते हैं सारे रिकॉर्डिंग यहीं होते हैं, यहाँ स्टूडियो है। जैसे टीवी चैनलों पे नहीं आते विभिन्न प्रकार के कार्यक्रम शिक्षा से, सब यहीं तैयार होते हैं। विभिन्न प्रकार की ऑडियो वीडियो सामग्री जो आती है वो भी यहीं होती है, क्योंकि ये सेंट्रल लेवल की इंस्टीट्यूट है। ईटी एक होता है टीई, टीचर एजुकेशन, उल्टा कर दे तो टीई को, भाई ये था हमारे पास टीई, इसको उल्टा लिख दूं तो, और ईटी का मतलब एजुकेशनल टेक्नोलॉजी, और यहां टीई कर दे तो टीचर एजुकेशन। चौथा है और आता है व्यावसायिक शिक्षा। व्यावसायिक शिक्षा का भी सेंटर खोल रखा है एनसीईआरटी ने, जहां व्यावसायिक शिक्षा की पाठ्यचर्या बनती है। और व्यावसायिक शिक्षा को हम क्या कहेंगे? Central institute of vocational education. इसका नाम तो बहुत बड़ा है, Pandit Sundarlal Sharma, P S S C I V E, लेकिन मैं शॉर्ट में लिख रहा हूं, इतना बड़ा नाम याद नहीं होगा आपको। तो हमें पता होना चाहिए व्यावसायिक शिक्षा, ये टेक्नोलॉजी की शिक्षा, ये रीजनल शिक्षा, ये नेशनल लेवल। ये काम कराता है देखिए रिसर्च नेशनल लेवल पर, ये काम करता है ट्रेनिंग देने का, क्योंकि दो काम थे ना, इसको तो दिया अनुसंधान, इसको दिया ट्रेनिंग। पूरे देश में पांच ही ट्रेनिंग सेंटर हैं इसके एनसीईआरटी के, जिन्हें हम रीजनल कॉलेज कहा करते थे पहले, और आजकल कहते हैं रीजनल इंस्टीट्यूट। कहाँ कहाँ पर है? नॉर्थ इंडिया का तो है हमारे अजमेर में, साउथ इंडिया का है मैसूर, ईस्ट इंडिया का है भुवनेश्वर और वेस्ट इंडिया का है भोपाल। और अभी उन्नीस में देखिए, एक नया खोला है नॉर्थ ईस्ट के राज्यों के लिए, सेवन सिस्टर स्टेट्स के लिए। वो खोला है शिलोंग से 70 किलोमीटर दूर अमियक स्थान पर, नाम है उमियक स्थान। वहाँ पर देखिए चेरापूंजी ज़िले के, वहाँ पर खोला गया है वो। इस तरह से N I E R I E C I E T और सी आई वी, ये सब हाथ पैर हैं एन सी आर टी के। और एनसीईआरटी का मूल काम है पाठ्यचर्या बनाना और पाठ्य पुस्तकें बनाना और शिक्षण सामग्री बनाना, ये सारे काम करवाता है इन्हीं से। और ये हमारी एनसीईआरटी। ये कहाँ है? दिल्ली में। ये कहाँ है? पाँच जगह हैं। ये कहाँ है? दिल्ली में। ये कहाँ है? भोपाल में। कहाँ पर है ये? भोपाल। ये कहाँ पर है? दिल्ली में। ये है पाँच, एक दो नहीं है। ये कहाँ है? दिल्ली में। और ये भी कब खोले गए थे? उन्नीस सौ तिरसठ में। और इसकी स्थापना होती है उन्नीस सौ इकसठ। अब आता है लास्ट इंस्टीट्यूट एनसीटीई। ये है टीचर एजुकेशन की इंस्टीट्यूट, देखो आप, TE, national council of teacher education. और टीचर एजुकेशन की मान्यता देने का काम इसका है पूरे देश में। कौन से बीएड कॉलेज को मान्यता होगी और कौन से को नहीं होगी। कई बार देखिए बीएड कॉलेज वाले चलाते रहते हैं, लेकिन पाठ्यक्रम को मान्यता ही नहीं होती है। बाद में पता चलता है बच्चों को हमारी तो मान्यता ही रद्द है। भाई उस कॉलेज वालों ने आपको गुमराह किया तो ये भी क्या करें, ये अपनी साइट पे डालते हैं हर साल, पूरी वार्षिक रिपोर्ट आती है, इतने तो कॉलेज हैं मान्यता प्राप्त, इतनी इंस्टीट्यूट्स हैं, सबकी होती है। यहाँ यहाँ से आप डीएलएड कर सकते हैं, यहाँ इंटीग्रेटेड कोर्स कर सकते हैं, यहाँ पर आप एक तरह से बीएड कर सकते हैं, एमएड कर सकते हैं, सब कुछ मिलेगा इसके ऊपर, क्योंकि टीचर एजुकेशन की पाठ्यचर्या भी यही बनाता है, पाठ्यक्रम भी यही बनाता है, मान्यता भी यही देता है। इसलिए टीचर एजुकेशन की सबसे बड़ी इंस्टीट्यूट, स्कूलों की सबसे बड़ी इंस्टीट्यूट, शिक्षा अधिकारियों की सबसे बड़ी इंस्टीट्यूट, क्योंकि शिक्षा अधिकारी क्या करते हैं? प्रशासन और प्लानिंग का काम। और इनके ऊपर कौन है सबसे बड़ा? मंत्रालय इन सबको फंड देता है, इनको चलाता है। ये है नेशनल लेवल पे देखो सिस्टम अपना। अब चलते हैं हमारे राजस्थान, अदर स्टेट की बात नहीं कर रहा, केवल राजस्थान। अब राजस्थान में देखिए जो काम देखिए ये करता है राष्ट्रीय स्तर पर, तो हमारे राज्य में भी अधिकारी रहते हैं, ऐसा नहीं है कि यहां नहीं है। उनकी क्षमता संवर्धन, उनको प्रशिक्षण देने का काम कौन करता है? तो अपने यहां भी एक इंस्टीट्यूट खोल दी गई है और उसका नाम है सीमेट, कहां पर है? 2004 में खोली गई थी, गोनेर जयपुर। कहां पर है ये? जयपुर में। देखिए जो काम नीपा करता है वही काम स्टेट में सीमेट करती है। शिक्षा अधिकारियों को प्रशासन और प्रबंधन की ट्रेनिंग देती है, इसीलिए इसका नाम है state institute of educational management and training. तो देखिए मैनेजमेंट के क्षेत्र में क्या देती है? ट्रेनिंग देती है। अधिकारियों को बताया जाता है आपको कैसे कैसे काम करना है। नेशनल लेवल पर पाठ्यक्रम और पाठ्यचर्या कौन बनाती है? एनसीईआरटी। इसी तरह स्टेट लेवल पर यह काम करती है एससीईआरटी। केवल यही अंतर है। देखो वहां एन है या रटना नहीं है किसी को भी, पता लगना चाहिए। एन आ जाए तो नेशनल, एस आ जाए तो स्टेट, डी आ जाए तो डिस्ट्रिक्ट, बी आ जाए तो ब्लॉक और पी आ जाए तो पंचायत लेवल की। सबके पीछे लिखा रहता है काम क्या करती है, देख लो, किसी को पढ़ लो। Planning and administration, research and training, teacher education, M A T management and training, ये देखिए R T research and training. अब इसके बाद देखिए इसकी स्थापना कब होती है? अपने यहां 1978 में। कहां पर है ये? उदयपुर है भाई। अब आगे चलते हैं, देखिए अपने यहां पर टीचर एजुकेशन का काम करती है हमारे शिक्षक शिक्षा की संस्था। शिक्षक शिक्षा, हमारे यहां दो तरह की शिक्षा दी जाती है। एक तो प्रारंभिक शिक्षा का शिक्षक बनता है, डीएलएड करके बनता है, जो पांचवी तक ही पढ़ाएगा। एक माध्यमिक शिक्षा का शिक्षक बनता है, वो बीएड करके पढ़ाता है। तो हमारे यहाँ दो तरह की शिक्षा है। देखो अब आप, एक तो कौन सी है? प्रारंभिक, या प्रारंभिक नहीं प्राथमिक कह दें ज्यादा बढ़िया रहेगा। प्राथमिक, प्राथमिक शिक्षा, प्राथमिक शिक्षा देखिए टीचर एजुकेशन की कहां मिलती है? डाइट में मिलती है भाई। और डाइट एक नहीं है, 33 डाइट है अपने यहां। कितनी है? प्रत्येक जिले में एक, इसलिए मैं एस लगा देता हूं, संख्या लिख देता हूं 33। एससी और एसटी के बच्चों के लिए बाइट खोली गई है ब्लॉक लेवल पर। जो काम डिस्ट्रिक्ट लेवल पर डाइट करती है वही काम कौन करेगी? ब्लॉक लेवल पर बाइट। तो एससी और एसटी के बच्चों के लिए डी की जगह क्या हो गया? BIET, bytes चार ही हैं। गंगानगर हनुमानगढ़ एससी के बच्चों के लिए, डूंगरपुर बांसवाड़ा एसटी के बच्चों के लिए चार बाइट खोली 2013-14 में। कब खुली थी ये? 2013-14 में चार बाइट हैं।
ये लीजिए, ये सारा काम किसमें? प्रारंभिक शिक्षा। और प्रारंभिक शिक्षा में ये कौन सी डिग्री कराते हैं? आजकल तो ये नाम है भाई डीएलएड। होती है कि नहीं होती? पहले बीएसटीसी कहा करते थे। माध्यमिक शिक्षा में क्या कहेंगे? बीएड कहते हैं। और बीएड होती है तीन स्तरीय, जो आपको नहीं पता हो शायद। बीएड के कितने वो बताए गए हैं? तीन स्तर बताए गए हैं, उच्च स्तर, मध्यम स्तर और निम्न स्तर। बीएड की जो कॉलेज हैं कितने लेवल के होते हैं? तीन। तो उच्च लेवल वाले को तो कहा जाता है, ये माध्यमिक शिक्षा है भाई। कौन सी शिक्षा है? माध्यमिक। यहां देखिए फर्स्ट लेवल पर तो आता है बीएड कॉलेज आईएएसई। ये दो ही हैं हमारे राजस्थान में। कितने हैं? दो। सेकंड लेवल पर आता है इससे नीचे, इससे घटिया, उसका नाम है सीटीई। और ये देखिए कितने अपने यहाँ आठ, एक की मान्यता और रद्द हो रही है। सीटी कितने? आठ। आप कहेंगे साहब कौन से हैं? पहले तो आईएससी बता देता हूं, एक बीकानेर में है और एक अजमेर में है। कोर्स में भी है, डिटेल से पढ़ेंगे भी। लेकिन city college of teacher education, क्योंकि टी का अर्थ तो आता ही आपको, सी का मतलब क्या है? कॉलेज ऑफ टीचर एजुकेशन। और ये आठ हैं। सबसे पुराना है शाह गोवर्धन लाल काबरा जोधपुर, दो उदयपुर में है लोकमान्य तिलक डबोक, विद्या भवन उदयपुर, एक भरतपुर में है भुसावर जो महिला बीएड कॉलेज है, एक जयपुर में है जो यहाँ पर है जामडोली में श्री अग्रसेन के नाम से जो। उसके बाद एक हनुमानगढ़ में संगरिया ग्रामोत्थान, एक अपने अजमेर में है हरिभाऊ उपाध्याय सिटी, कहाँ पर है? हटुंडी अजमेर। और आठवां जो था सरदार शहर में था ये, और सरदार शहर वाले का नाम था देखिए गांधी विद्या मंदिर सरदार शहर, और उसकी मान्यता पर तलवार लटकी हुई है सिटी की। नोटिस दे दिया गया है उसको, हो सकता है उसकी मान्यता रद्द हो जाए, तो सात ही बचे अपने यहाँ सिटी। तो ये कहलाता है सिटी कितने? आठ। और फिर आता है सबसे घटिया अपनी घर की दुकान, थर्ड नंबर पर निम्न स्तर, उसको कहते हैं टी टी सी। और ये आठ नहीं आठ सौ से भी ज़्यादा, और जिसका प्रोडक्ट ज़्यादातर कोचिंगों में ही नजर आता है। आप सब लोग यहीं के प्रोडक्ट हैं ज़्यादातर, जो सबसे घटिया स्तर के ट्रेनिंग कॉलेज होते हैं। आठ नहीं कितने हैं? आठ सौ से भी ज़्यादा। अब आप कहेंगे साहब ऐसे इंडिया के टॉपेस्ट अगर बीएड कॉलेज की बात करें तो यहाँ है।
ऑल इंडिया में पांच ही हैं ये। है कोई स्टूडेंट आर आई का? आप लोग बीएड एक ही जगह से कर सकते थे, अजमेर से, नॉर्थ इंडिया के अंदर, और अब उसमें भी राज्यों की सीटें फिक्स होती हैं। बारहवीं के बाद एग्जाम होता है, पहले होता था परसेंटेज बेस, 92, 93 जाती थी बारहवीं की परसेंटेज वहाँ, इंटीग्रेटेड कोर्स होते हैं वहाँ, एनसीईआरटी के प्रोफेसर पढ़ाते हैं वहाँ। लेकिन आजकल कंपटीशन होने लगा है, जो कंपटीशन पास करते सीईटी एग्जाम होता है, कॉमन एंट्रेंस एग्जाम होता है। अब आप देखिए ये पांच ही हैं ऑल इंडिया में सबसे उच्च लेवल की बीएड। यहाँ यहाँ एडमिशन नहीं होता है तो फिर हमें यहाँ लेना चाहिए। आईएससी से कितने हैं अपनी क्लास में? है कोई? आप देख लो, खुद देख लो, नहीं है ना? सीटीई से कितने हैं? जो मैंने आठ नाम गिनाए थे इन सीटीई से, एक ने भी हाथ ऊपर नहीं किया। अब आप देख लो, बाकी फिर और कोई स्तर ही नहीं है, सबसे घटिया निम्न स्तर ये रहा। और इससे घटिया होता तो शायद वहां से होते हम। अब आप कहेंगे साहब इससे क्या फर्क पड़ता है, डिग्री तो बीएड की है, फर्क पड़ता है। जब अच्छी नौकरी में जाओगे जब फर्क पड़ता है। एक आईआईटी का बच्चा इंटरव्यू देने जाता है तो सामने वाला देखिए जब सवाल पूछता है उसे उसी लेवल की बात करेगा जिस लेवल का बच्चा है। जब इंटरव्यू में जाओगे आप आरएस के लिए या आईएएस के लिए कुछ और उच्च एग्जाम दोगे आप, जहां इंटरव्यूज होते हैं वहां आपसे पूछे थे आपने प्रोफेशनल डिग्री कहां से ली, उसे पता लगता है आपका कैडर क्या है, आप किस लेवल के हैं। और आप देखिए नॉर्मल लेवल के जब जाओगे तो जब पता है वो आपसे पूछे कहाँ से आए हो, कौन से ज़िले से, कौन सांसद है, आपके ज़िले की फेमस चीज़ों के नाम बताओ, कौन से पशु, कौन से पेड़, जाओ हो गया इंटरव्यू। बीस मिनट आपके खा के भेज देगा, क्योंकि आपका लेवल ही यही था, उसी पे बात करता है वो। और एक आईआईटी के बच्चे से ये बात थोड़ी पूछेगा, आप सोचो एक मिनट, पूछेगा क्या आप बताओ, उससे बात करेगा उसी लेवल की। हर व्यक्ति का एक कैडर होता है। जैसे बहुत सारे हम एग्जाम देते हैं ना, NTSE, national talent search examination, उसके अंदर सर्टिफिकेट मिलते हैं बच्चों को। जब किसी इंटरव्यू में जाते हैं तो वो दिखाते हैं, देखिए सर मेरे पास विशेष योग्यताएं हैं, स्कॉलर सर्टिफिकेट है मेरे पास। आप जाते हो कॉलेज का इंटरव्यू देने, सर मैं जेआरएफ भी हूं अपने सब्जेक्ट में, जूनियर रिसर्च फेलोशिप है मेरे पास। ये आपके देखिए जो सिलेक्शन है उसमें सहयोग करते हैं, अगले वाले को देखिए माइंड को परिवर्तन करते हैं कि बच्चा टैलेंटेड है, अच्छे मार्क्स आने चाहिए इसके। और जब ये नहीं होती है तो देखिए हम कहते हैं हमने पीजी कहाँ से की है। पीजी भी देखिए आप लोगों को ये भी नहीं पता कि पीजी कहाँ से करना चाहिए। कर ली हमने पीजी साहब जहाँ से मिली वहाँ से पीजी करना चाहिए जेएनयू से, जवाहरलाल विश्वविद्यालय डी जो अपने दिल्ली में है।
वहाँ से करो आप पीजी, देखिए आपकी स्थितियाँ बदलेंगी, आज की जैसी नहीं होंगी। उसके बाद देखिए फिर जाइए बनारस बीएचयू में, सेकंड नंबर आती है, थर्ड नंबर पर डीयू आती है। इनमें एडमिशन नहीं हो तो किसी भी यूनिवर्सिटी के डिपार्टमेंट से करो जहाँ 30-40 सीटें ही होती है। पीजी करने का आनंद ही कुछ और होगा। लेकिन ज़्यादातर हम पीजी कहाँ से करते हैं? ये घर के बगल में रहा, जहाँ से बीएड करी थी उसी से क्या कर लो, एमए कर लो, एमएससी कर लो। फिर हम भागते रहते हैं। देखिए फर्क पड़ता है कैडर का इन चीज़ों का। अच्छा, दोष आपका भी नहीं है। जिन बच्चों की पीटीईटी का एग्जाम हुआ, टॉप रैंक थी ना, वो भी घर की दुकान में गया था यहाँ बीएड करने के लिए। उसको यही नहीं पता था मुझे यहाँ जाना चाहिए। जिस स्कूल का प्रिंसिपल भी जोन डायरेक्टर होता है, इसका प्रिंसिपल सोच के देखिए आप। और एक आप जहाँ पढ़ के आए थे वहाँ पता ही नहीं होता प्रिंसिपल कौन होता है और पढ़ाने वाले कौन होते हैं। वहाँ तो क्या होता है, साहब मैं आऊँगा नहीं, पैसे दे जाना मत आना। वो भी यही चाहते हैं, आप आओगे नहीं टीचर लगाना नहीं पड़ेगा, उसको सैलरी नहीं देनी, वो भी यही चाहते हैं, क्योंकि ये तो प्रॉफिट की दुकान है हमारी, खोली इसलिए। इन्हें सरकार चलाती है, मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन चलाता है इन दोनों को, और स्टेट गवर्नमेंट चलाती है, इनको वहां से पैसा आता है और इनको आपके पैसों से चलती है। ये बताना आज जरूरी था इस चीज को कि हमें खुद को नहीं पता कि बीएड कहाँ से करनी है, हम तो कर चुके हैं, लेकिन जब आप बारहवीं के बच्चों को पढ़ाओगे ना तो बच्चा आएगा आपके पास, सर मैं क्या करूं, मेरी 72% बनी है बारहवीं में। अच्छा व्याख्याता वही है, बच्चे को सही गाइड करेगा, अच्छी जगह भेजेगा। व्याख्याता को खुद को ही नहीं पता है, खुद ही ऐसे ही जैसे तैसे करके बीएड करके आए, वो कहाँ भेजेगा उस बच्चे को। लेकिन नॉलेज हम तो जैसे करी आए जैसी करनी थी, लेकिन जिस बच्चे के लिए हम वहां गए व्याख्याता बन के, माई बाप आप ही हैं उन गरीब बच्चों के, और कोई नहीं है गाइड करने वाला, तो आप उनको सही दिशा और सही जगह उन बच्चे को पहुंचाइए, वो बच्चा जीवन भर एहसान मानेगा आपका। अच्छी जगह अगर वो पहुंच गया तो वो बच्चा, उनको गाइड करना है आपको। इसलिए ये नॉलेज बहुत जरूरी थी, इतना सारा तामझाम बताना, नहीं तो मैं डायरेक्ट यहीं कर देता। अपने कोर्स में ये टॉपिक था जिसका नाम क्या है, ये लिखो बेटा, और शुरू कर देता इसको पढ़ाना यहीं से। दूसरा टॉपिक अपने कोर्स में ये है, पढ़ा देता मैं तो इसको। और एक टॉपिक ये है हमारा। लेकिन यहां हमें पाठ्यचर्या कोई सीखना नहीं है, यहां हमें इन चीजों की बारीकी से भी पता होना चाहिए हमारे सिस्टम क्या चल रहा है। और जब इनकी नॉलेज तो जब आएगी जब हमें पूरे सिस्टम की नॉलेज होगी। अब आपको ये पता चल गया ये स्टेट लेवल की इंस्टीट्यूट है, ये तो प्रारंभिक शिक्षा देने वाली और ये माध्यमिक शिक्षा देने वाली, और ये हमारे क्या करने का काम है, रिसर्च और ट्रेनिंग का काम करने वाली इंस्टीट्यूट। और ये सारी की सारी किसकी है, शिक्षक शिक्षा में काम आने वाली संस्थाएं हैं जो हमारे टीचर्स के लिए बनी हुई हैं।
जो सरकारी इंस्टीट्यूट है, देखिए आपके सामने। डाइट तैतीस, बाइट चार, आईएससी दो और सीटीई कितनी है? आठ और टीटीसी आठ सौ से भी ज़्यादा। जल्दी से बनाओ ये सारणी भाई, पूरी सारणी बना लीजिए, कौन कौन सी संस्थाएँ कहाँ पर हैं। नेशनल लेवल की पहले थी अपने कोर्स में, ये वाली थी पहले, अब हटा दिया। देखिए सिलेबस छोटा कर दिया ना अपना, अब केवल ये तीन ही पढ़नी है हमें डिटेल से। पांच देखिए, पांच जो हैं, एक तो अपनी कहाँ है अजमेर, एक भोपाल, और उसके बाद एक भुवनेश्वर, और एक मैसूर, और एक शिलोंग उमियक। ये पांच थी।
सर एनसीटी की स्थापना एनसीटी
एनसीटीई की लिख देता हूं इसकी। हम्म, यार इसकी स्थापना थी बानवे में थी, उन्नीस सौ बानवे मान्यता मिल गई थी इसको एनसीटीई। और देख लेना इसको कंफर्म भी, सौ बानवे तिरानवे के लगभग था, देख लेना इसकी डेट को एक बार। तिरानवे था इसका शायद, बानवे तिरानवे, तिरानवे में स्थापित हो गई थी, 93।
अच्छा तिरानवे इसकी लिखी हुई है ना, तो फिर तिहत्तर करो इसका, अब याद आ गया। क्या है कि डेट बड़ी कंफ्यूज रहती है मुझे, इतनी सारी इंस्टीट्यूट हैं। हाँ जी,
1995, 1995 में फाउंडेड हुआ है विकिपीडिया
इसकी
1993, 1995,
नहीं नहीं, एनसीटी की स्थापना
1995।
उन्नीस सौ पचानवे के ना, तिहत्तर।
उन्नीस सौ चौरानवे, उन्नीस सौ पचानवे।
चलो कोई बात नहीं, देख लेंगे इनको, है ना, नेट से सर्च करेंगे तो मिल जाएंगे, एग्जैक्ट कर लेना आप इनकी, क्योंकि हो सकता है कि डेट भाई इतनी सारी हैं, कोई ऊपर नीचे भी हो गई हो, क्योंकि ना तो ये अपने पूछी जाती है ना सिलेबस में है। कोई की डेट अगर आपको लगता है कि सर ये कंफ्यूज कर रही है तो देख लेना, ये सारी कहाँ पर है, नेट पर अवेलेबल है ये, ठीक है ना। अब उतार लो जल्दी से, बाद में देख लेना घर पे जाके, कल आके अपने कॉपी में सही कर लेना इन चीज़ों को। लगता है कि भाई ये डेट थोड़ी कंफ्यूज कर रही है, जल्दी से उतार लीजिए भाई। कई तो काफ़ी धीरे धीरे उतारते हैं, जब बताते रहते हैं कुछ तब कुछ तो वहीं उतार लिया करो थोड़ा थोड़ा तो। चलो लिखिए अब इसके बाद शिक्षक शिक्षा, टीचर एजुकेशन, ये क्या होती है इसकी बात करते हैं। ये हेडिंग डालनी है अब हमें, ये तो संस्थाएं थी, अब क्या लिख रहे हैं हम, शिक्षक शिक्षा, टीचर एजुकेशन।